गाइस, आप लोगों ने मेरा लास्ट टाइम जो Flipkart Pay Later Amount का 50,000 अप्रूवल का जो वीडियो देखा था आप लोगों ने, वो अब आप लोग को मैं दिखलाना चाहूँगा कि वो अपडेट होकर के 40,000 का अप्रूवल मुझे मिल चुका है। तो ये कैसे हुआ, ये मैं आप लोग को प्रूफ के साथ दिखाना चाहूँगा कि 15,000 से ये 40,000 तक का बढ़ चुका है। ये आप लोग मेरा मैसेज को चेक करो। ये देखो गाइस, आप लोग इसमें मुझे साफ-साफ दिख रहा है कि मेरा अप्रूवल जो है 40,000 हो गया है, जिसमें से मैंने कुछ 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 परचेज किया है, बट तब पर भी मेरा अभी 28,000 बैलेंस दिखा रहा है, जिससे कि मैं ऑनलाइन शॉपिंग वगैरह कुछ भी कर सकता हूँ। तो ये कैसे किया मैंने, सारा कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना है। इसका मैं आपको मैसेज भी दिखाऊंगा कि कंपनी ने मुझे खुद ब खुद वहाँ से अप्रूवल का एक मैसेज भेजा है, जिसमें उन्होंने साफ लिखा है कि आपका जो अप्रूवल बैलेंस है ये अब बढ़ करके 40,000 कर दिया गया है। तो आपको बस इस वीडियो के एंड तक बने रहना है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का ज़रूर से नाम जान लो गाइस। मेरा नाम है रेहान और मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो ज़रूर से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा देना ताकि मेरी आने वाली ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। So without wasting any seconds let's started. Okay, तो गाइस अब जो मैं आपको तरीका बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप आपको इसे फॉलो करने हैं, देन आपके 100% pay later अमाउंट बढ़ जाएंगे। तो अब आपको क्या करना है, फर्स्ट आपको अपना उस अकाउंट को Flipkart Pay Later के साथ में लिंक करना है जिस अकाउंट पे आप ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हो। मेरी बात को आप समझ रहे हो ना, जिस अकाउंट से आप ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हो, जैसे कि आप ऑनलाइन भी शॉपिंग कर रहे हो और भी कुछ कुछ ट्रांजैक्शन कर रहे हो, तो उस अकाउंट को आपको इससे लिंक करना है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए कि आप महीने में सिर्फ 2 से 4 शॉपिंग करते हो ऑनलाइन, देन आप चाह रहे हो कि मेरा जो Flipkart Pay Later का अमाउंट है ये हमारा बढ़ करके हायर देने लग जाए। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा गाइस। अगर आप ऐसा करते हो, ऐसा सोच रहे हो, तो आपका काम ये तरीका नहीं करेगा। आपका इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजैक्शन होना चाहिए पर मंथ। सेकंड, आपको अपना सिविल स्कोर को ज़रूर से एक बार चेक कर लेना है कि हमारा सिविल स्कोर एक्चुअल में क्या दिखा रहा है, ठीक है। ये आपको ज़रूर से चेक करना है। बट बट आपको ये पर वीक नहीं चेक करना है कि आप जैसे कि आज आप चेक कर लिए हो, उसके बाद में आप एक हफ्ते के बाद में फिर आप चेक करो या 2-4 दिन के बाद में फिर चेक करो, ऐसा बिल्कुल भी भूल करके भी मत करना गाइस। इससे आपका जो सिविल स्कोर है ये ख़राब हो सकता है।
जो भी आपका सिविल स्कोर बना होगा वो भी घट करके कम हो सकता है। थर्ड, अगर आप फ्लिपकार्ट के पे लेटर के ईएमआई से अगर शॉपिंग भी कर रहे हो एंड अगर आप कम भी कर रहे हो तो कोई इश्यूज नहीं है, बट आपका जो फ्लिपकार्ट अमाउंट का जो पे लेटर का जो ड्यूज बैलेंस रहेंगे जिसे आपको चुकाना पड़ता है, ये आपका जो अमाउंट रहता है ऐसे तो स्टार्टिंग मंथ के एंडिंग में एंड स्टार्टिंग के एक तारीख से लेके चार तारीख के बीच में आपको पेड करना पड़ता है। नहीं तो क्या हो जाएगा कि वो आपका एक्स्ट्रा चार्जेस कटने लग जाते हैं, मैसेजेस आपको देने लग जाएगा कि आपका ड्यूज अमाउंट आ चुका है, पे कीजिए, ठीक है। तो इस टाइप का है। लेकिन मैं जो पेमेंट पेड करता हूँ बिफोर मैं तीन से चार तारीख के बीच में इसका पेमेंट कर देता हूँ टाइम से टाइम, ताकि मेरा जो फ्लिपकार्ट अमाउंट का पे लेटर का बैलेंस है ये और ज़्यादा अपग्रेड कर सके। इससे आपका सिविल स्कोर भी काफ़ी अच्छा होने लगेगा, इम्प्रेशंस भी आपके जो फाइनेंसर की तरफ से जो आएंगे वो भी आपके साथ में काफ़ी अच्छे बनेंगे कि ये रिस्पॉन्सिबल बंदा है, तो ये क्या कर रहा है, टाइमली टाइम ये पेमेंट पेड कर रहा है, जिससे कि आपका सिविल स्कोर और अच्छा होगा एंड आगे चल करके आपको पे लेटर बैलेंस भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। अचानक से आपका मैसेजेस आ जाएगा कि आपका जो पे लेटर अमाउंट है ये बढ़ा दिया जा चुका है। मैं आपको अभी अपना मैसेज भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से मुझे फोर्टी थाउजेंड का अप्रूवल एक मैसेज आया था, वो आप लोग खुद चेक करो। ये आप लोग देख सकते हो कि मुझे मैसेज आ चुका है कि you are eligible for higher credit limit forty thousand तक का मुझे इसने अप्रूवल किया है। आगे चल कर के मेरा और भी बढ़ जाएगा, बट कितना बढ़ेगा ये भी मुझे पता नहीं है कि कितना आगे चल के बढ़ेगा, लेकिन मैं टाइमली इसे पेड करता रहूँगा तो हो सकता है कि मेरा और अच्छा बैलेंस जो है बढ़ जाए। तो बस आपको इसे टाइम से टाइम पेड करना है गाइस, देन आपका ये ऑटोमेटिकली ये बढ़ करके हायर क्रेडिट लिमिट देखने को आपको मिल जाएगा, ठीक है। आप खुद मुझे कहोगे कमेंट बॉक्स में कि मेरा भी जो अमाउंट है ये बढ़ करके हायर क्रेडिट कर दिया गया है। तो मैं आप लोग का कमेंट का ज़रूर से इंतज़ार करूंगा, आप लोग का कितना क्रेडिट बढ़ रहा है कितना नहीं, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर से बताना। एंड क्या कुछ देखने को आप लोग को मिल रहा है मुझे ज़रूर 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 कमेंट करते रहना गाइस आप लोग। तो इस वीडियो को बस अब यहीं पर ही एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेल्प हुई होगी। अगर आप लोग कुछ भी क्वेरीज करना चाहते हो, कुछ पूछना चाहते हो मुझसे, तो आप लोग सिंपली मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हो। मैं कोशिश ज़रूर करूँगा गाइस सभी को रिप्लाई देने की। बिजी ज़्यादा रहता हूँ इसलिए मैं रिप्लाई सभी को नहीं दे पाता हूँ, मगर जितने भी आप लोग वैल्यूएबल लोग हैं मैं सभी को कोशिश करूँगा रिप्लाई दे सकूँ। सो मैं मिलता हूँ आप देखें किसी और सी नई सी इंटरेस्टिंग से वीडियो के साथ में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye.